Hey what's up guys, Anuj here और आज की इस वीडियो में बात कर रहे होंगे time complexity के बारे में। आज हमारी पहली वीडियो है data structure and algorithm वाले इस कोर्स की, और आज हम बात करेंगे time complexity होता क्या है, कैसे कैलकुलेट की जाती है। अगर आपको कोई क्वेश्चन दे रखा है तो आपको पता कैसे चलेगा कि ये क्वेश्चन की time complexity क्या निकल के आ रही होगी, और कई बार काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्किप मत करना इस वीडियो को, ठीक है। time complexity को स्किप मत करना यार। सबसे पहले क्यों कराता है time complexity, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब इसके बाद जो भी क्वेश्चन होंगे उन क्वेश्चन को करने के बाद आपको एक बार ये पूछना है अपने आप से कि इस क्वेश्चन की time complexity क्या होने वाली है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है ये। आपके इंटरव्यूज में पूछ लेते हैं वो, आपने जैसे इंप्लीमेंट कर दिया वो पूछेंगे अच्छा बताओ इसकी time complexity क्या है। Most of the time recursive questions की time complexity को हम गलत कर रहे होते हैं, तो आज की वीडियो हम देखेंगे कि Recursive questions, Recursive questions की time complexity किस तरीके से निकाली जाती है, big O notation क्या होता है, कैसे काम करता है, आज वो भी जानेंगे। और साथ में एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट भी देखेंगे, वो ये कि अगर आपको जो ऑनलाइन जजेस होते हैं आपके code chef, code forces, code जो भी आपके होते हैं, ठीक है, हैकर एंड हैकर अर्थ, ये ऑनलाइन जजेस किस तरीके से काम कर रहे होते हैं, आ, किस तरीके से इनके कंस्ट्रेंट का यूज करके आप बता सकते हो कि कौन सी वाली एल्गोरिथम आपको यहाँ पर लगानी चाहिए, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपकी competitive programming point of view से भी। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले what is time complexity. तो time complexity बेसिकली होता है time taken by an algorithm as a function of the length of input. ये तीन लाइनों में ही पूरा पूरा time complexity होता है, time taken by an algorithm as a function of the length of input. Computer science के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बेसिकली time complexity होता है क्या, इसका मतलब होता है कि कोई एल्गोरिथम के अंदर जैसे जैसे करके आप उसकी इनपुट की लेंथ को इंक्रीज करते आते हो तो वो एल्गोरिथम कैसा परफॉर्म करती है, कैसा बिहेव करती है। इसका यूज क्या करते हैं, इसका यूज क्या है, इसका यूज है बेसिकली दो algorithms को कंपेयर करना है, आपको आपको पता लगाना है कि कौन सी वाली एल्गोरिथम बेटर है, वहां पर इसका हम यूज कर रहे होते हैं, ठीक है। आ, जैसे कि सपोज करो एक क्वेश्चन है जहां पर आपको वन से लेकर एन तक का सम निकालना है, ठीक है। वन से लेकर एन तक का सम निकालने के लिए मल्टीपल आपके इसके अंदर फॉर्मूले हो सकते हैं। हो सकता है आप डायरेक्टली एक फॉर्मूला लगा दो n into n plus one by two, ठीक है। इस फॉर्मूले से आपका वन से लेकर एन तक का सम निकल जाता है। हमें पता है नेचुरल नंबर्स का सम ऐसे निकलता है। कोई हो सकता है इस तरीके से ना कर रहा हो, हो सकता है कोई आपका फॉर लूप लगा रहा हो, ठीक है, वन से लेकर एन तक का फॉर लूप लगा रहा हो और उस तरीके से फिर वो सम निकाल रहा हो। दोनों ही तरीके वैलिड है, लेकिन कौन सा वाला तरीके को हम माने कौन सा वाला तरीका अच्छा है। अच्छा आप बोलोगे इन दोनों को रन करते हैं और जो कम टाइम ले रहा होगा वो ज्यादा अच्छा होगा, लेकिन ये भी तो अच्छी बात नहीं है। हो सकता है कि आपने ये जो है ये वाला जो सोल्यूशन है जिसको हम बोल रहे हैं कि ये वाला फास्ट सोल्यूशन है, इसको आपने एक स्लो मशीन पर रन कर दिया और ये जो जिसे हम कह रहे हैं ये ये बेकार है, ये अच्छा सोल्यूशन नहीं है, इसको हमने एक फास्ट मशीन पर रन कर दिया। तो स्लो मशीन वाला हो सकता है कि अगर आपका एक सेकंड में ला रहा हो और फास्ट मशीन वाला जो है वो पॉइंट फाइव सेकंड के अंदर लेके आ जा रहा हो, तो इस तरीके से हम डिटरमिन नहीं कर सकते हैं। इसीलिए time complexity बनाया गया और time complexity बेसिकली बताता है कि इस एल्गोरिथम और इस एल्गोरिथम में से दोनों में से बेटर एल्गोरिथम कौन सी है, और वो वहां पर काम आता है हमारा एक big O notation, ठीक है।
ये big O notation, ये big O notation ही होता है जो कि हमारी इन algorithms को एक तरीके से स्टैंडर्डाइज, time complexity को स्टैंडर्डाइज क्वांटिफाई करने के काम में आता है। तो आप जानते हैं ये big O notation क्या होता है और कैसे काम करता है। यही वो है, इसी को आप बार बार सुनते होगे, इसकी time complexity बताओ, इसकी big O complexity बताओ, तो वही ये वही है। और इसको जरा आप जान लेते हैं, यही जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस चीज को एक एग्जांपल समझते हैं। सपोज करो आपको ये एरे दे रखा है और इस एरे के अंदर आपको एक लीनियर सर्च करनी है और फाइंड करने की क्या ये एलिमेंट प्रेजेंट है या नहीं है, ये वाली की इस एरे के अंदर प्रेजेंट है या नहीं है। सिंपल क्वेश्चन है। आपको अगर सपोज करो की वन दे रखी है और ये एरे दे रखा है और ये फंक्शन दे रखा है, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको एक नॉर्मल लीनियर सर्च लगानी है। यहाँ पे मैंने वही कर रखा है, जैसे मुझे किसी भी पोजीशन पे मेरे को की मिल जा रही है मैं वहीं से वो इंडेक्स रिटर्न कर दे रहा हूँ। अगर मुझे पूरे एरे के अंदर नहीं मिल रहा तो मैं माइनस वन रिटर्न कर रहा हूँ। तो इस क्वेश्चन के अंदर अगर आपको वर्स्ट केस complexity निकालनी है तो कैसे निकलेगी? वर्स्ट केस कब होगा? वर्स्ट केस बेसिकली तब होगा जब आप एक ऐसी चीज ढूंढने का ट्राई करो जो कि इस पूरे एरे के अंदर नहीं है, राइट। या तो आप लास्ट एलिमेंट ढूंढने का ट्राई करो या फिर एक ऐसी चीज ढूंढने का ट्राई करो जो पूरे के पूरे एरे के अंदर नहीं है। सपोज करो आप ढूंढने का ट्राई कर रहे हो माइनस फाइव, ठीक है। तो माइनस फाइव ढूंढने के लिए आप पूरा का पूरा एरे ट्रेवर्स करोगे, लेकिन माइनस फाइव आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो वो आपका इस, इस एल्गोरिथम के लिए वो आपका वर्स्ट केस होगा, ठीक है। तो वर्स्ट केस ही मैं बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि वर्स्ट केस ही यहाँ पर यूज होता है। big O notation के अंदर वर्स्ट केस ही यूज हो रहा होता है। आपका big O notation बता दें कि ये वाली एल्गोरिथम इतना तो टाइम लेगी ही लेगी, ठीक है, एटमोस्ट इतना टाइम लेगी ही लेगी, आ, उससे कम भी ले सकती है, लेकिन इतना टाइम तो पक्का ही लेगी। big O notation का फायदा ये होता है। big O notation जब आप किसी एल्गोरिथम का डिफाइन कर देते हो तो वहां पर आप बोल देते हो कि ये एल्गोरिथम इस लेंथ ऑफ इनपुट के हिसाब से इतना टाइम पक्का लेगी, इससे कम भी ले सकती है लेकिन इतना टाइम तो पक्का लेगी, ठीक है। ये समझ में आ गया होगा। दो तीन चीजें और होते हैं big O notation के बारे में, जरा वो भी देख लेते हैं। ओके, तो ये मैंने कुछ एग्जांपल लिखे हैं यहाँ पर और हम जरा फाइंड करने का ट्राई करते हैं कि हर फंक्शन की time complexity क्या निकल के आने वाली है। तो ये बेसिकली एक फंक्शन है यहाँ पर three n square plus five n है। तो big O notation के बारे में एक चीज ध्यान रखनी है हमें, big O notation हमेशा जो सबसे बड़ी पावर होती है उसका ध्यान रखता है, उसके अलावा किसी का ध्यान नहीं रखता, क्योंकि आपको अपर बाउंड फाइंड करना है, ठीक है, अपर बाउंड फाइंड करना है। तो ये थ्री एन स्क्वायर के अंदर ये जो three n square plus five n है, इसके अंदर से सिर्फ थ्री एन स्क्वायर वाले टर्म को हम कंसिडर करेंगे। और एक और चीज, जो आपके कॉन्स्टेंट्स होते हैं उनको भी आपको इग्नोर कर देना है। तो आपको दो चीजें इग्नोर करनी है, सबसे पहले तो छोटी पावर्स होते हैं उनको इग्नोर कर देना है, देन सेकेंडली आपको जो बड़ी पावर के साथ कांस्टेंट जो एसोसिएटेड होगा उसको भी इग्नोर कर देना है। तो इस केस में जो time complexity आएगी आपकी big O की आएगी वो होगी big O of n square, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एन और लॉग एन दोनों में से बड़ा कौन सा है, तो दोनों में से बड़ा है एन। अगर आप ग्राफ बना के देखोगे तो और आपको अच्छे समझ में आएगा। तो एन का ग्राफ कैसा होगा, एन का ग्राफ होगा कुछ ऐसा, और हंड्रेड लॉग एन का ग्राफ कैसा होगा, ये कैसा भी होगा लेकिन ये हमेशा इसके नीचे रहेगा, ठीक है। ऐसा कुछ ग्राफ होगा। तो दोनों में से बड़ा कौन सा है, किसी भी एन के लिए दोनों में से बड़ा कौन सा है, दोनों में से ऑब्वियसली एन बड़ा है, ठीक है। तो इन दोनों में अगर देखा जाए तो एन बड़ा होगा और एन के साथ कोई कांस्टेंट एसोसिएटेड नहीं है, तो ये होगा big O of n.
सिमिलरली अगर आप यहाँ देखो तो three n cube plus four n five, obviously four n five बड़ा है और हम फिर कांस्टेंट को भी हटा देंगे तो ये हो जाएगा big O of n raise power five. Similarly अगर यहाँ पे देखो तो यहाँ पे कोई भी एन एसोसिएटेड नहीं है, इसका मतलब ये जो फंक्शन है ये किसी एन पे डिपेंडेंट ही नहीं है। इसका अगर आप ग्राफ बना के देखोगे तो ग्राफ कुछ ऐसा ऐसा निकल के आएगा, यहाँ पर ये हंड्रेड थाउजेंड होगा जो भी है ये टेन थाउजेंड। तो ये जो चीज़ है ये एन पे डिपेंडेंट ही नहीं है, तो ये एक कांस्टेंट है, ठीक है, इसको हम बोलेंगे big O ऑफ वन, ये होगा big O ऑफ वन। तो इस तरीके से आप time complexity निकालते हो मल्टीपल क्वेश्चंस की। आप बेसिकली बड़ी वाली पावर को देखते हो और जो छोटी पावर होती है उसको आप इग्नोर कर देते हो। सिमिलरली बड़ी वाली पावर के अंदर भी आप कांस्टेंट्स को इग्नोर कर देते हो, कांस्टेंट से फर्क नहीं पड़ता है, चाहे कांस्टेंट कितना भी बड़ा हो। अगर इतना बड़ा भी कांस्टेंट है तो इसको भी हम ओ ऑफ वन ही मानेंगे। अगर एन स्क्वायर के साथ बहुत बड़ा नंबर भी होगा तो भी उसको हम big O of n square ही बोलेंगे, ठीक है। तो ये होता है आपका big O of notation. अगर अभी भी समझ नहीं आया तो टेंशन मत लेना यार, अभी भी हमारे पास कुछ और examples हैं, अगर आपको समझ नहीं आया तो आप जरा देखो, ये भी आपके big O ऑफ एन के ही एग्जाम्पल है। एन बाई फोर कर दोगे तो भी big O ऑफ एन है, अगर n by n plus hundred by four कर दोगे तब भी big O ऑफ एन है। ये भी big O ऑफ एन है, ये लॉग एन को तो आप भूल जाओगे क्योंकि बड़ी पावर इसकी है। देन आप कांस्टेंट को भी भूल जाओगे क्योंकि कांस्टेंट को भूलना होता है big O of notation के अंदर। देन ये big O of n square है, यहाँ पर इसकी भी big O of n square आएगी, इसकी भी और इसकी भी, भले कितने भी बड़े नंबर से डिवाइड कर दो, अगर कांस्टेंट नंबर से डिवाइड किया है, अगर एन पे डिपेंडेंट नहीं है वो, तो उसकी time complexity big O of n square ही रहेगी, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, इतने सारे एग्जाम्पल हम देख लिया है। तो यही होता है time complexity, big O notation यही होता है। इसके अलावा दो और नोटेशन भी होती है, जो होती है आपके थीटा नोटेशन एंड देन एक होती है omega notation. But computer science के अंदर हम ज्यादा यूज करते हैं big O notation का ही, क्योंकि मल्टीपल algorithms के big O notation निकाल के हम सेफ रहते हैं, ठीक है, सेफ खेल जाते हैं अगर हम big O notation निकालते हैं। थीटा नोटेशन के अंदर हम काफी ज्यादा कंस्ट्रेन कर देते हैं अपने आप को। थीटा नोटेशन बेसिकली बता देती है कि कोई भी एल्गोरिदम का एग्जैक्ट बाउंड क्या रहने वाला है, ठीक है। और आप एक दूसरी नोटेशन होती है ओमेगा नोटेशन, वो आपका बेसिकली बताती है कि इसका लोअर बाउंड क्या रहने वाला है। उन दोनों की आप टेंशन मत ले लो, आप बस पता करके रखो, ठीक है। Big O notation क्या होता है, big O notation basically upper bound निकाल के रखता है किसी भी एल्गोरिदम का, किसी भी एल्गोरिदम, कोई भी एल्गोरिदम एटमोस्ट कितना टाइम ले सकती है वो निकालने काम में आता है big O notation, ठीक है, ये होता है। अब जरा कुछ examples देख लेते हैं हम, जहां पर हम देखेंगे Recursive questions के आप कैसे निकाल सकते हो big O notation, क्योंकि वहां पर हम थोड़े से लड़खड़ा जाते हैं। तो अब बात कर लेते हैं कुछ Recursive functions की और इसकी time complexity हम किस तरीके से निकालते हैं। तो सपोज करो ये ऐसा कुछ फंक्शन है, यहाँ पर सिंटैक्स के ऊपर ज्यादा ध्यान मत देना, मैंने बस ऐसे कुछ कुछ लिख दिया है। ये आपका फंक्शन है जो कि एन इनपुट ले रहा है, यहाँ पर ये बेस केस है, यहाँ पर एक छोटा सा फॉर लूप लगा हुआ है जिसके अंदर कुछ कुछ ऑपरेशन हो रहा होगा, और उसके बाद ये इसी फंक्शन को दोबारा कॉल कर लेता है, function n by two, function n by two, ठीक है, दो बार कॉल कर रहा है। और आपको फाइंड करना है कि इस फंक्शन की time complexity क्या रहने वाली है। तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स ये फंक्शन है, आप ट्राई करो फाइंड करने की इसकी time complexity कैसी रहेगी, थोड़ा सा टाइम लो, फाइंड करने का ट्राई करो, ठीक है। तो अगर आपने सॉल्व कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, जरा देखते हैं आपका सोल्यूशन सही है या नहीं है। बाकी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से काम करता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये जो फंक्शन है इसको आपको कन्वर्ट करना होता है एक टाइम कॉम्प्लेक्स टी फंक्शन के अंदर, ठीक है। और टी फंक्शन कैसे होता है, तो बेसिकली होता है आपका टी ऑफ एन। और टी ऑफ एन क्या है आपका, टी ऑफ एन आप देख रहे हो, पहले तो आप ये दो बार रिकर्सिव कॉल है इसके अंदर, तो टू टाइम्स T of n by two है ऑब्वियसली। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे एक फॉर लूप भी चल रहा है, राइट, और कुछ कुछ अंदर कांस्टेंट वर्क हो रहा है। तो सपोज करो जो कांस्टेंट वर्क हो रहा है वो सी है, सी ऑपरेशंस का है, और ये आपका एन टाइम हो रहा है, तो आपका ये हो गया एन सी। तो ये आपका टी नोटेशन में इस तरीके से कन्वर्ट हो गया। ये पूरा का पूरा जो फंक्शन था ये आपका टी नोटेशन में ऐसा कुछ हुआ। लेकिन आपको तो फाइंड करना big O notation, तो big O कैसे फाइंड करोगे इसका? तो अब इसके बाद कुछ स्टेप होते हैं। तो पहले तो आपको इसमें इससे इसमें कन्वर्ट करना होता है इसको, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको देखना है एक छोटा सा स्टेप। सबसे पहले तो आप लो इसके नॉन रिकर्सिव पार्ट को, ये नॉन रिकर्सिव पार्ट है, राइट। नॉन रिकर्सिव पार्ट को आप ऐसे कैसे लिख दो और इसको हम ट्री वाले मेथड से फाइंड करने का ट्राई करेंगे, ठीक है, ट्री वाले मेथड से। एक और मेथड होता है इसका था मास्टर्स एल्गोरिथम होती है, लेकिन हम उस एल्गोरिथम को नहीं देख रहे होंगे, हम ट्री वाले मेथड से ही फाइंड करने का ट्राई करेंगे, जिससे कि आपके सारे के सारे जो भी रिकर्सिव फंक्शन होते हैं उनकी time complexity आप इजीली निकाल सकते हो, ठीक है, ट्री वाले मेथड से। क्या होता है, सबसे पहले आप नॉन रिकर्सिव पार्ट को ऐसे कैसे लिख देते हो, ठीक है, एनसी को हमने ऐसे कैसे लिख दिया। उसके बाद जो भी रिकर्सिव पार्ट है उसको इसके इसके चिल्ड्रन बना दो, ठीक है। तो पहला रिकर्सिव पार्ट है टी एन बाई टू और दूसरा रिकर्सिव पार्ट है टी एन बाई टू, ठीक है, आपने ऐसा लिख दिया। और अब आपको ये करते रहना करते रहना जब तक कि आपको इसके अंदर एक पैटर्न ना मिल जाए। तो अभी हम इसे दोबारा से चलाएंगे, ठीक है। ये था एनसी। अब टी एन बाई टू की जगह हम क्या लिखेंगे, again n by two C, और यहाँ पर भी n by two C non recursive part को लिख दिया, और उसके जो चिल्ड्रन होंगे उनको हम नीचे लिख देंगे। चिल्ड्रन क्या होंगे इसके, चिल्ड्रन होंगे टी एन बाई फोर। हम्म तो इस तरीके से आपको कुछ बन रहा है। अब जरा इसके अंदर हम देखते हैं पैटर्न फाइंड करने का, क्या हमें कोई पैटर्न मिल रहा है। तो आपको हर स्टेप पर देखना है कितने ऑपरेशन परफॉर्म हुए। तो इस स्टेप पर आपके एन सी ऑपरेशन परफॉर्म हुए। इस स्टेप पर देखते हैं तो n by two C plus n by two C, again आपके एन सी ऑपरेशन परफॉर्म हुए। और सिमिलरली अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी n by four, n by four, n by four, n by four, आप इन चारों को ऐड करोगे तो आपके एन सी ऑपरेशन ही परफॉर्म होंगे। तो आप देख रहे हो हर स्टेप पे आपके एन सी ऑपरेशन परफॉर्म हो रहे हैं। तो अगर आपको पता लगाने की टोटल कितने ऑपरेशंस परफॉर्म हुए थे, जिससे कि आप पता लगा पाओगे कि big O notation क्या है इसकी, तो उसके लिए आपको बस ये देखना है कि इस ट्री की लेंथ क्या है, ये ट्री कितना लंबा जा रहा है। आप देख रहे हो हर बार जो एन है वो हाफ होते आ रहा है, पहले एन था, एन बाई टू था, एन बाई फोर था, ऐसे करते करते ये तब तक जाएगा जब तक कि एन जीरो ना हो जाए, क्योंकि एन जैसे जीरो रीच होता है वैसे ही आप रिटर्न कर जाते हो। तो आपको बस फाइंड ये करना है कि ये जो ट्री है इसकी लंबाई क्या होगी, इसकी हाइट क्या होगी। और सिम, सिंपल है, बहुत सिंपल है। अगर ये इस तरीके से घट रहा है n then n by two then n by four, तो इसकी जो हाइट होगी वो होगी, आपने गैस भी कर लिया होगा, लॉग एन, ठीक है, इसकी हाइट होगी लॉग एन। इसका मतलब ये जो चीज़ है N C N C N C, ये आपका रिपीट हो रहा है लॉग एन टाइम्स। तो अगर आपको इसकी time complexity बतानी है तो वो आपकी होगी basically big O of N C then log n. और आपको पता ही है हम कॉन्स्टेंट्स को तो हटा देते हैं, तो इसकी अल्टीमेटली time complexity निकल के आ जाएगी big O of N log n, ठीक है। तो सिंपल था, ज़्यादा मुश्किल था नहीं, आपको आई थिंक समझ में आ गया होगा। इस तरीके से हम किसी भी क्वेश्चन की, किसी भी रिकर्सिव क्वेश्चन की time complexity इजीली निकाल सकते हैं। काफी बार हम स्ट्रगल कर रहे होते हैं, लेकिन अगर आप एक सिस्टमेटिक अप्रोच से चलोगे, आपको कुछ नहीं करना। पहले तो ये फंक्शन आपको ऐसे लिखना है, इस फंक्शन को कन्वर्ट करना है इस टाइम नोटेशन वाले टी फंक्शन के अंदर, ठीक है। टी फंक्शन के अंदर आपने कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद टी फंक्शन के अंदर जो भी नॉन रिकर्सिव पार्ट है उसको लो, उसको ऐसे कैसे लिख दो, और जो भी रिकर्सिव पार्ट है उसको आप नीचे लिख दो। तो T N by two, T N by two, और ये चीज़ हमें रिपीट करते आनी है। Again T N by two के लिए आप इसको लिख दो N C by two, N C by two, और जो भी रिकर्सिव पार्ट था उसको आपने नीचे इसका चिल्ड्रन बना दिया। ये आप करते चलो करते चलो जब तक कि आपको इसके अंदर एक पैटर्न नहीं मिल रहा। पैटर्न हम देख रहे हैं मिल रहा है, एनसी ऑपरेशन यहाँ परफॉर्म हो रहे हैं, देन इस स्टेप पे भी एनसी ऑपरेशन परफॉर्म हो रहे हैं, इस स्टेप पे भी एनसी ऑपरेशन परफॉर्म हो रहे हैं। तो इसका मतलब इसमें टोटल अगर हम ऑपरेशन निकालना है तो इस इस ट्री की हमें हाइट निकालनी है। इस ट्री की हाइट हमारी आएगी लॉग एन, तो इसके अंदर टोटल ऑपरेशन कितने परफॉर्म हो रहे हैं, N C multiply by log N, ठीक है। और ये होगा आपका big o notation. आपने कांस्टेंट हटा दिया क्योंकि कांस्टेंट की कोई जरूरत नहीं होती big o notation के अंदर, तो आपका फाइनली आंसर आ गया ओ एन लॉग एन। तो इस फंक्शन की time complexity निकल के आती है आपकी एन लॉग एन, ठीक है। ठीक है, तो ये मैंने आपको दो एग्जांपल लिख दिए हैं, ये दो एग्जांपल्स की time complexity आप निकालने का ट्राई करना और मुझे बताना time complexity क्या आती है। इन दोनों के जो आंसर होंगे वो मैं आपको टेलीग्राम अपने जो चैनल है उसके अंदर डाल दूंगा, ठीक है। इन दोनों के आंसर टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो अगर आपको फाइंड करना है कि आपका आंसर सही आया नहीं आया, आप एक बार वहां पर जाकर चेक कर सकते हो, ठीक है। तो ये दो फंक्शन ट्राई करो, T N equals to T N by four plus T N by two plus C और T N equals to two T N minus one plus C. इन दोनों का ट्राई करने का फाइंड करो और फाइंड करने का ट्राई करो। <laughs> हम आगे बढ़ते हैं। तो फाइनली बात कर लेते हैं कि अगर आपको बताना है कि किसी ऑनलाइन जज के अंदर आपको जो कंस्ट्रेंट दे रखे हैं उसके हिसाब से कौन सी एल्गोरिथम बेस्ट रहने वाली है, तो क्या तरीका होता है। ये वाली चीज मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो में बता रखी है जिसको आप जाके देख सकते हो, लेकिन अगर आपको फिर भी जानना है तो मैं यहाँ पर बता देता हूँ। तो बेसिकली एक ten raise power eight operations rule होता है। आपको पता होगा जब भी आपने कोई भी कॉम्पिटिशन देने का ट्राई किया हुआ तो वहां पर एक कंस्ट्रेंट दे देते हैं वो, राइट। आपको कंस्ट्रेंट करके एक सेक्शन होता है जहां पर वो बोल देते हैं कि जो आपका एन है वो आपका less than ten raise power five जा सकता है, या फिर एन जो है वो हमेशा लेस देन हंड्रेड रहेगा। ऐसा कुछ आपने देखा होगा, राइट। ऐसा कुछ आपने हमेशा देखा होगा, कंस्ट्रेंट सेक्शन होता ही है। तो उसके बेसिस पे अगर आपको बताना है कि आपकी जो एक्सेप्टेड time complexity है वो कौन सी रहने वाली है, तो उसके लिए ही है ये वाला सेक्शन। हम basically ten power eight operations rule follow करते हैं। बेसिकली होता है क्या, जो आपके जो सर्वर्स होते हैं, जो ऑनलाइन जजेस होते हैं, उनके सर्वर्स के ऊपर आपका कोड जाता है और वहां पर वो कोड चेक होता है और वहां पर आपका कोड जो है वो टेन पावर एट ऑपरेशंस ही परफॉर्म करना चाहिए। उससे ज्यादा अगर परफॉर्म करेगा तो टीएलई एरर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आपका जो एन है वो दस या ग्यारह तक दे रखा उन्होंने, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे ten power eight operation perform तभी होंगे जब आपकी जो एल्गोरिथम है वो वर्स्ट केस में इतनी जाए, एन फैक्टोरियल या फिर एन रेस पावर सिक्स। अगर आप इलेवन रेस पावर सिक्स करने का ट्राई करोगे तो भी वो आपका टेन पावर एट से कम ही आएगा। सिमिलरली इलेवन फैक्टोरियल ट्राई करोगे तो वो भी टेन पावर एट से कम आएगा, ठीक है। इसका मतलब समझ रहे हो कि अगर आपका दे रखा जो टेन है वो टेन या इलेवन है तब ये एक्सेप्टेड हो जाएगा, इस टाइप की complexity वाली एल्गोरिथम भी एक्सेप्ट हो जाएगी। सिमिलरली अगर पंद्रह से अठारह दे रखा होगा तो इस टाइप की complexity एक्सेप्ट हो जाएगी। हंड्रेड दे रखा होगा तो एन पावर फोर तक आप जा सकते हो, फोर हंड्रेड दे रखा होगा तो एन क्यूब जा सकते हो। सिंपली आप बाकी तो खुद ड्राइव कर सकते हो, राइट।
आपको बस ये देखना ten power eight operation rule मेरा फॉलो हो रहा हो, और इससे आप पता लगा पाओगे बड़े इजीली कि टाइम कंस्ट्रेंट अगर मुझे दे रखा है तो मेरी एल्गोरिथम क्या होगी। अगर टेन पावर फाइव दे रखा है तो मेरी एन लॉग एन जाएगी, अगर हंड्रेड दे रखा तो एन पावर फोर जाएगी। और अगर आपको पता चल गया कि एन लॉग एन जा रही है तो इसका मतलब एन लॉग एन वाली जो जो algorithms हो सकती हैं आपको उसी टाइम स्ट्राइक करनी चाहिए। इसका मतलब या तो मैं यहाँ पर सॉर्टिंग लगा सकता हूँ, सॉर्ट करने के बाद शायद हो जाए सॉल्व, या फिर कोई ऐसा ऑपरेशन जो कि लॉग एन में हो जाए, एन टाइम्स में वाला ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता हूँ, ऐसी चीज़ें आप वहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो ये इतना ज़्यादा time complexity के अंदर नहीं आता, मैंने बस आपको इसलिए बता दी क्योंकि जब हम कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग में जा रहे होते हैं या फिर किसी भी ऑनलाइन जैसे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो हमें पता नहीं चलता कई बार कि कौन सा वाला यहाँ पे काम कर जाएगा, कि इसके अंदर हमारा टी एल एरर नहीं आएगा। तो अगर आप इन सारी चीज़ों का ध्यान रखोगे एक बार तो आपका वहाँ पर टी एल एरर कम से कम ही आएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा time complexity. यहाँ पर आज की वीडियो हमने देखा time complexity होता क्या है, big O notation क्या होता है, और उसके साथ साथ हमने देखा कि कैसे Recursive function कैसे काम करता है। Recursive functions के अंदर अगर आपको time complexity बतानी है तो वो कैसे काम करता है, मल्टीपल examples के थ्रू हमने देखा, और कुछ मैंने आपको questions भी दिया तो उन क्वेश्चंस के सोल्यूशन भी आप ट्राई करना फाइंड करने का। अब कुछ और questions भी मैं आपको देने वाला हूँ, उन questions का लिंक आएगा आपका, ठीक है, इंटरव्यू बिट के ऊपर बेसिकली वो लिंक आपको रिडायरेक्ट कर रहा होगा। इंटरव्यू बिट के ऊपर time complexity रिलेटेड जो पूरी की पूरी बकेट है उसके अंदर जितने भी questions हैं वो जाके आपको सॉल्व करना है, बड़े इजीली सॉल्व हो जाएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला उसके बाद, ठीक है। हमने big O notation देख लिया, उसके अंदर big O notation से रिलेटेड क्वेश्चन ही है, तो वो सारे के सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। सारे सारे आपके tick mark multiple choice question है, तो वो सारे सारे आपको जाके सॉल्व करने हैं, ठीक है। इसी के साथ ही हम चलते हैं, इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करेंगे अपनी इस सीरीज के अंदर, इस कोर्स के अंदर हम आगे बढ़ रहे होंगे। और मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि इस टाइप की वीडियोस आने वाली है, ठीक है। इस सीरीज को हम फोड़ने वाले हैं। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।